नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आज फिर से एक नए टॉपिक के साथ हम लोग यहाँ पर आए हैं, वो है Bina Agarwal. Bina Agarwal के लिए लगातार आप लोग मैसेज कर रहे थे, मैम Bina Agarwal पे वीडियो बना दीजिए, Bina Agarwal पे वीडियो बना दीजिए। मैंने पूछा भी कि आपका एग्ज़ाम कब है, तो अभी फोर्थ अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम है। चलिए तब तक तो मैंने भी मतलब मैं दूसरा टॉपिक उठा ली थी बनाने के लिए, पर जब आपका बार बार आया मैसेज तो मुझे लगा कि नहीं अभी टाइम है, दो तीन दिन में तो मैं बना के दे दूंगी, क्या मालूम उससे कोई क्वेश्चन आ ही गया और आपका नहीं प्रिपेयर हो पाएगा तो आ, मुझे गिल्टी फील होगी। तो इसलिए आज मैंने मतलब इधर तीन चार दिनों में मैंने मेहनत करके Bina Agarwal पे फाइनली जो मेन मेन उनके काम थे, उनके कंट्रीब्यूशन थे, मैंने उस पर वो वीडियो बना ही दिया है। तो इसके लिए आप लोग को भी thank you, इतना मोटिवेट करते रहते हैं आप लोग। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दूसरों को शेयर करिए और प्लीज़ सपोर्ट करिए। देखिए ना बाकी चैनल्स कितने तेज़ी से ग्रो करते हैं, बट एजुकेशनल चैनल बिल्कुल ग्रो नहीं करते। क्या विडंबना है हमारे देश की, हमारे युवाओं की, मुझे नहीं पता। अगर कोई और चैनल आ जाएंगे तो कितनी तेज़ी से ग्रोथ करते हैं ना, ब्यूटी पे, कुकिंग पे, बाकी चीज़ों पे, पर एजुकेशन के चैनल को कोई सपोर्ट नहीं करता है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हम, हम जैसे लोगों को सपोर्ट करिए और अपने एजुकेशन को, अपने नॉलेज को एनहांस करिए, क्योंकि फाइनली यही काम आने वाला है, बाकी सब तो क्षणिक है, वही लेकर के हम जाएंगे ऊपर। कोई बात नहीं, स्टार्ट करते हैं। और एक गाना है ना, ये पल दो पल का है ना, एक गाना मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली, तो वही है, ज़िंदगी कुछ दिन की है, जितनी भी दिन की है मुझे नहीं पता, तो उसमें हम ज्ञान लेके जा सकते हैं, अपने ज्ञान को लेकर के उप जा सकते हैं, बाकी कुछ चीज़ें नहीं जाने वाली हैं। कोई बात नहीं, ये तो फिलोसफिकल पार्ट है। स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। चलिए, आज का जो हमारा वीडियो है वो है Bina Agarwal पे। Bina Agarwal जो है, basically she was she is sorry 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 ये अभी भी अलाइव हैं, मतलब हैं, इतनी बड़ी इकोनॉमिस्ट आज भी हमारे साथ हैं और अभी कितना कंट्रीब्यूशन सोसाइटी में मिलने वाला है नहीं पता, कंटिन्यूस ये काम में लगी हुई हैं। मैंने मैं एक आर्टिकल पढ़ रही थी Bina Agarwal पे ही रिलेटेड पढ़ रही थी, तो उसमें उन्होंने फ्यूचर अपने दिए कि मुझे और किस किस पे अभी काम करना है, तो कंटिन्यूस ये लगी हुई हैं।
एजुकेशन में, पॉलिसी मेकिंग में कंटिन्यूअस। तो Bina Agarwal जो है बेसिकली ये, अ, Development economist है, जैसा आप लोग ने, अ, देखा अभी स्क्रीन पे, ये Development economist है। She is Indian development economist and professor of development economics and environment at the Global Development Institute at the University of Manchester, England. कहाँ पर कार्यरत हैं ये? यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर कहाँ पर पड़ता है? इंग्लैंड में पड़ता है। ये वहाँ पर ग्लोबल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं। मैंने बताया अभी कि ये Development economist हैं, तो ये टर्म भी हमें बहुत ज़रूरी है जानना कि Development economist या डेवलपमेंट इकोनॉमी किसको कहते हैं। तो development economy is a branch of economics. ये इकोनॉमिक्स का ही एक ब्रांच है। जैसे sociology के बहुत सारे ब्रांच है ना, urban sociology, rural sociology, criminology और sociology ऑफ एनवायरनमेंट, बहुत सारे ब्रांच हैं sociology के। उसी तरह इकोनॉमिक सब्जेक्ट के भी बहुत सारे ब्रांच हैं, उसमें एक डेवलपमेंट इकोनॉमी आता है। Basically this branch of economics deals with the economic aspect of development processes in low income countries. जो लो इनकम कंट्रीज हैं, जहां पर कम आय जो है, जहां जो कम आय वाले देश हैं, वहां पर विकास की प्रक्रिया के आर्थिक पहलुओं की जो जांच करे, ठीक है, क्या deals with the economic aspect of the development process in where in low income countries. वहां, वहां की जो स्टडी है वो डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स कहलाती है। तो बेसिकली जो Bina Agarwal जी हैं वो Development economist के रूप में ज़्यादा जाना, जाना जा, जानी जाती हैं। इनके जो फादर हैं वो हैं Surajmal Agarwal and mother Shyama Devi Agarwal. Okay, she completed her BA and MA from the University of Cambridge, United Kingdom. United Kingdom में ही यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज पड़ता है, वहां से इन्होंने बीए और एमए की डिग्री ली। और इन्होंने डॉक्टरेट, डॉक्टरेट कहाँ से की, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। डॉक्टरेट इन्होंने किया दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में, मतलब बीए एमए उन्होंने वहां से किया और पीएचडी करने के लिए वो यहाँ आई university of Delhi, Delhi school of economics, क्योंकि इकोनॉमिक्स इनका विषय था और इसका अपना एक एक्सपर्टाइज एरिया है दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स का। 1977 में इन्होंने दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में, अ, से अपना डॉक्टरेट किया, पीएचडी की। मैंने ये जो 1949 एस्टैब्लिश लिखा है वो दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स का लिखा है। दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स 1949 में एस्टैब्लिश्ड है।
आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, हर डिसर्टेशन वॉज, जो इनका पीएचडी थीसिस था वो है mechanisation in Indian agriculture and analytical study based on the Punjab. इन्होंने मैकेनाइजेशन इन इंडियन एग्रीकल्चर, मतलब इंडियन एग्रीकल्चर का किस तरह से मशीनीकरण होता गया, उस पे बेसिकली इनका थीसिस है। और कहाँ पर, पंजाब में। देखिए, और जब आर्टिकल आप डेप्थ में इनका पढ़ेंगे तो बेसिकली ग्रीन रेवोल्यूशन का दौर था उससे पहले, और ग्रीन रेवोल्यूशन में, ग्रीन रेवोल्यूशन पे भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको भी चेक कर सकते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है। ग्रीन रेवोल्यूशन में दो तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे high yielding varieties of crops का यूज़ करना और जो एग्रीकल्चर था उसको मैकेनाइज्ड हो जाना, उसका मशीनीकरण हो जाना, मतलब हम अब एग्रीकल्चर प्रोसेस में मशीनों का इस्तेमाल करने लगे। तो 67 के समय ग्रीन रेवोल्यूशन का दौर था और इन्होंने 77 में अपना वर्क किया। तो बेसिकली ये वही इम्पैक्ट देखना चाह रही थी कि मैकेनाइजेशन इन इंडियन एग्रीकल्चर, भारतीय कृषि का किस तरह से मशीनीकरण हुआ, and analytical study based on the Punjab, इनका जो फील्ड था वो पंजाब था। ओके, ये एक जनरल बैकग्राउंड मैंने बताया। अब इनका एक्सपर्टाइज एरिया मैं बताऊंगी कि आखिर किस किस विषय में, किस किस क्षेत्र में इनकी रुचि है। तो she has written extensively on land, livelihoods and property rights. इन्होंने किस पे बहुत काम किया है, लैंड पे काम किया है, भूमि पे काम किया है, लाइवलीहुड जीवन यापन जो होता है, आजीविका जो होती है उस पे, और प्रॉपर्टी राइट्स संपत्ति के अधिकार पे इन्होंने बहुत काम किया। और इन सब चीजों को किससे जोड़ने का प्रयास किया था, जेंडर से। याद रखिएगा जेंडर जो है इनका स्पेशलाइज्ड एरिया था। तो basically she has written more on land, livelihood and property rights with special reference to gender, उस पे इनका काम है। नेक्स्ट जो इनका वर्क है वो है इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट। इन्होंने पर्यावरण और विकास पे भी बहुत काम किए हैं। पॉलिटिकल इकोनॉमी ऑफ जेंडर, लिंग का राजनीतिक अर्थव्यवस्था पर भी काम किया है। प्रॉपर्टी एंड इनइक्वालिटी, गरीबी एवं असमानता पर भी इन्होंने बहुत काम किया है। लीगल चेंज, कानूनी परिवर्तन पे काम किया है। आगे चल के मैं बताऊंगी कि लीगल चेंज पे कैसे इनका काम रहा है। और एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन, किस तरह से कृषि और तकनीकी का रूपांतरण हुआ, उस पे इनका बहुत काम रहा है। She was the first economist to have focused in greater depth on gender equality, inequality in property and land. इनका बहुत बड़ा काम रहा है, बहुत बहुत याद रखिएगा, ये लाइन अच्छे से याद रखिएगा, gender inequality in property and land. ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किसने Gender inequality in property and land, कि जमीनों पर और संपत्ति पर किस तरह से हमें लैंगिक असमानता देखने को मिली, उस पे इनका बहुत बड़ा काम है। उस पे इनकी एक बुक आती है a field of one's own, a field of one's own, उस पे भी मैंने एक आर्टिकल इनका पढ़ा था। उसमें इन्होंने बताया था कि मेरा एक आ, आ, मतलब मैंने इंडिया और नेपाल के एरियाज में बहुत ट्रैवल किया और उसमें देखा कि जो एग्रीकल्चरल फील्ड है उसमें विमेंस का तो कोई अधिकार ही नहीं है, ठीक है ना, महिलाओं का कोई अधिकार नहीं है संपत्ति पर, जम भूमि संपत्ति पर कोई अधिकार नहीं है। तब जा करके इन्होंने फिर संपत्ति के अधिकार में परिवर्तन ला करके जो हिंदू हिंदू अधिनियम है उसमें बदलाव किया, मतलब इन्हीं के रिकमेंडेशन से वो सारी चीज़ें हुई हैं। She herself led a successful initiative to around India's Hindu, वही मैंने बताया, Hindu inheritance law to make it gender equal in 2015। इन्हीं के कंट्रीब्यूशन की वजह से जो हिंदू इनहेरिटेंस लॉ है, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, उसमें परिवर्तन आया और 2015 में महिलाओं को भी संपत्ति में अधिकार जो प्राप्त हुआ है उसमें इनका इनका विशेष विशेष योगदान रहा है। तो Bina Agarwal जी को हम इसलिए बहुत याद करते हैं और पढ़ते हैं। This legal change has benefited millions of Indians women across wide social spectrum. हमने देखा कि इस हिंदू इनहेरिटेंस लॉ में चेंज आने की वजह से महिलाओं की मिलियन मिलियन विमेन्स के जो स्टेटस में चेंज आया। क्यों? क्योंकि संपत्ति में उन्हें अधिकार प्राप्त होने लगा। That is मतलब क्लैप इस इनके कंट्रीब्यूशन के लिए। मैडम अगर आपके तक मेरा वीडियो पहुंचेगा तो बहुत कृपा होगी मेरी, मतलब मेरे ऊपर एक स्पेशल ब्लेसिंग होगी। आगे चलते हैं, हम इनके कंट्रीब्यूशन को देखते हैं एक्सपर्टाइज एरिया में ही। Bina Agarwal speech which she, उन्होंने एक स्पीच दिया था, वहीं से मैंने ये लिया है। बेल्जान प्राइज विनर ये रही हैं, बेल्जान प्राइज विनर भी ये रही हैं। तो उस उस सेरेमनी में जो कि हुआ था 16 नवंबर 2017 में ये सेरेमनी हुई थी और उसमें इन्होंने अपनी स्पीच दी है, ठीक है। वो पूरा मतलब मतलब वो पूरा स्पीच है, वो पीडीएफ आपको मिल सकता है, तो उसमें उससे मैंने निकाला है और जो मैं अपनी बुक लाऊंगी उन इन लोगों पे तो हो सकता है उसमें मैं और थोड़ा सा डिटेल में काम करूं। अभी एग्जाम के लिए आपके इतना इतना सफिशिएंट है। तो she quoted that her research areas fall under three themes. उन्होंने कहा कि जो मैंने शोध किए हैं अलग अलग जगहों पे, क्योंकि उनका थ्योरेटिकल एस्पेक्ट भी बहुत मजबूत है, उनका एम्पिरिकल इन्वेस्टिगेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने अपने खुद स्पीच में बताया कि उन्होंने बेसिकली थ्री एरियाज हैं उनके काम के। फर्स्ट है agriculture, technology and food security. उन्होंने पहला काम किस पे किया है? Agriculture, technology and food security पे बहुत ज़्यादा काम किया है। ध्यान रखिए, मेरी बात को एकदम दिमाग में बसा लीजिए ताकि जब एग्जाम आना तो मेरी आवाज़ गूंजे आप लोगों को और फिर आप फटाक से टिक लगा दीजिए। तो agriculture, technology and food security पे, property, family and the state, इस पे उन्होंने काम किया है। Environmental change and collective action, इस पे इनका काम रहा है बहुत ज़्यादा। तो agriculture, technology and food security पे, property, family and the state पे, environmental change and collective actions पे, इस पे इनका काम रहा है। And she approaches these subject through the lens of political economy and gender. इनका जो मेन मेथोडोलॉजी रहा है और जो उनका एक्सपर्टाइज एरिया रहा है वो पॉलिटिकल इकोनॉमी और gender के चश्मे से इन्होंने देखने की कोशिश की इन सारे क्षेत्रों को, और इन्होंने थ्योरी एंड एम्पेरिकल एनालिसिस दोनों पे काम किया है। आगे हम बताते हैं इनके करियर के बारे में, थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं। तो हर यूनिवर्सिटी पोजीशंस इंक्लूड इन्होंने कहाँ कहाँ पे काम किया, प्रिंसटन, हार्वर्ड, मिशिगन, मिनियोस, मिनीसोटा और न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी, इन सब जगहों पे इन्होंने का, आ, मतलब काम किया है, एक एकेडमिक वर्क किया है। And she has also been president of International Society for Ecological Economic Association, इसकी भी ये प्रेसिडेंट रही हैं। इंटरनेशनल इकोनॉमिक एसोसिएशन की ये वाइस प्रेसिडेंट रही हैं। International Association for Feminist Economics की ये प्रेसिडेंट रही हैं। And one of the 21 members of the Commission on the Measurement of Economic Performances and Social Progress chaired by Nobel Laureate Joseph Stiglitz. इसके साथ, इनके साथ एक कमेटी थी, उसमें 21 मेंबर्स में से ये रही हैं। मतलब बहुत बड़े-बड़े अचीवमेंट है। ईश्वर पता नहीं और हम लोग को कब मौका देंगे नहीं पता। She has served on the UN Committee for the Development Policy and UNRISD, Geneva. यहाँ पर भी इन्होंने यूएन कमिटी में भी काम किया है। She hold honorary doctorate from the Institute of Social Sciences in the Netherlands and the University of Antwerp in Belgium. इन दो जगह से, Antwerp University Belgium and Institute of Social Science Netherland से इन्हें ऑनररी डॉक्टरेट की उपाधि भी मिली है। कितने मतलब ब्राइट कैरियर है। अब इंपॉर्टेंट पार्ट आता है बेसिकली हम इनके बुक्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब इनके हम लोग बुक्स के बारे में बात करेंगे जो कि इम्पॉर्टेंट है अपने आप में। uh, कुल uh, इन्होंने almost 24 books and 84 research paper almost लिखे हैं इन्होंने, और भी बढ़ गई होगी संख्या। तो इन, इतनी जो बुक्स है उसमें से मैंने कुछ बुक्स ली हैं और उस बुक्स के बारे में भी बताने की कोशिश की है कुछ कुछ किताबों के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बुक किताब है, उसमें भी मैंने बताने की कोशिश की है। जैसे जो पहली बुक है a field of a field of one's own, जिसके बारे में मैंने चर्चा भी की है, a field of one's own जो कि 1994 में इनकी बुक पब्लिश होती है। इस बुक का पूरा नाम है a field of one's own gender and land rights in South Asia. बस इतना याद रखिए, a field of one's own किसकी बुक का बुक है? Bina Agarwal जी की। तो this is the first major study of gender and property in South Asia. पूरे साउथ एशिया में gender और प्रॉपर्टी का क्या कोरिलेशन है, इस पे ये काम हुआ है। And Bina Agarwal argues that the single most important economic factor affecting women situation is the gender gap in the command over property. इन्होंने ये बताया कि जो वुमेन का इकोनॉमिक फैक्टर कम है, कमजोर है, मतलब जो सिचुएशन उनकी कमजोर है, वो एक बहुत बड़ा कारण है कि प्रॉपर्टी में इनका एक प्रॉपर्टी में जेंडर गैप नजर आता है, प्रॉपर्टी में वुमेन का अधिकार नहीं दिखाई देता है। इन रूरल साउथ एशिया, पूरे साउथ एशिया के रूरल स्टडीज जब उन्होंने किया तो the most important forms of properties arable land. सबसे बड़ा प्रॉपर्टी का हिस्सा क्या आता है, मतलब जब उन्होंने साउथ एशिया को देखा, मतलब ये इंडिया, नेपाल, इन सबको उन्होंने देखा, तो प्रॉपर्टी का एक बड़ा हिस्सा किस रूप में नजर आता है? एक बड़ा हिस्सा कृषि भूमि के रूप में दिखाई देता है, एरेबल लैंड्स के रूप में दिखाई देता देता है, और वहीं पर औरतों का पार्टिसिपेशन बहुत कमजोर है, मतलब प्रॉपर्टी पे राइट, उस एरेबल लैंड के प्रॉपर्टी पे महिलाओं का अधिकार नहीं दिखाई दिया उन्हें। Drawing on a vast range of interdisciplinary sources and her own field research and training, regional variation across the five countries and author investigate women land ownership and control. उन्होंने क्या किया, बहुत सारे इंटरडिसिप्लिनरी सोर्सेज का इस्तेमाल किया। इंटरडिसिप्लिनरी मतलब अंतर विषयिक, मतलब कि जो हर विषय को ले, समाज, sociology, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, सब में मिला करके अंतर विषयी होता है। तो उन्होंने कई सारे अंतर विषयों विषयी स्रोतों का इस्तेमाल किया और फील्ड वर्क किया, और फिर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को देखा कि किस तरह से विमेन का लैंड ओनरशिप और कंट्रोल को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की कि क्या वाकई इस एरेबल लैंड पे महिलाओं की हिस्सेदारी है या नहीं है। इस किताब में बेसिकली उन्होंने यही काम करने की कोशिश की हुई है। उसके बाद से हम देखते हैं कि बार्गेनिंग एंड लीगल चेंज, ये एक बुक आई है इनकी, इंपॉर्टेंट बुक है। बुक का पूरा नाम है towards gender equality in Indian inheritance law. Inheritance law जो मैंने बताया उसमें तो बार्गेनिंग, याद रखिएगा बार्गेनिंग थ्योरी की अगर चर्चा आती है तो आप सीधे Bina Agarwal जी को याद करिएगा। नेक्स्ट बुक है gender and command over property and economic analysis of South Asia. ये एक तरह का मोनोग्राफ है which focuses on the links between the gender inequality and command over property in South, rural South Asia, कि ग्रामीण जो दक्षिण एशिया के जो देश हैं उसमें किस तरह से जेंडर इनइक्वालिटी दिखाई देता है, जो लैंगिक असमानता दिखाई जाती दिखाई देती है कहाँ पर, प्रॉपर्टी पे, सम, संपत्ति पे किस तरह से जेंडर इनइक्वालिटी दिखाई जाती है, इस पे ये एक तरह का मोनोग्राफ है। अब आप सोचेंगे कि मैडम रिसर्च पेपर सुना है, बुक सुना है, ये मोनोग्राफ क्या होता है, इसलिए मैंने मोनोग्राफ के बारे में भी लिखा है कि मोनो मतलब होता है, ये एक ग्रीक वर्ड है, mono mean single and grapho मतलब टू राइट, मतलब अगर हम किसी एक स्पेशल टाइप ऑफ बुक लिखते हैं जो कि एक सिंगल स्पेशलाइज्ड टॉपिक पे बेस्ड होता है, ठीक है, और रिसर्च वर्क इसमें शामिल होता है, तो हम इसको मोनोग्राफ मतलब कहते हैं। मतलब सिंगल स्पेशलाइज्ड टॉपिक पे जो चीज़ बेस्ड हो और which which is which based on research work, जो कि रिसर्च वर्क पे बेस्ड हो, that is called monograph. And the book gender and command over property of Bina Agarwal is a monograph, it is not a book, it is monograph, याद रखिएगा। ओके, मैंने बता दिया, मत कहिएगा कि मैडम ने नहीं बताया। नेक्स्ट जो है इनका है, एक है मॉनसून पोएम्स, इसमें शायद कुछ कलेक्शंस हैं पोएम्स की, मैंने इसको बहुत डिटेल में नहीं देखा। 1976 में पब्लिश होती है और आप याद रखिएगा कि मॉनसून पोएम्स जो है वो भी Bina Agarwal जी की बुक है। ओके, नेक्स्ट है gender and legal rights in landed property in India. The next group book is group functioning and community forestry in South Asia. जो इनका एनवायरनमेंट एंड जेंडर वाला जो वर्क है ना, उसमें इन्होंने ग्रुप फंक्शनिंग पे काम किया। तो याद रखिएगा कि ग्रुप फंक्शनिंग का कंसेप्ट मैंने उधर बार्गेनिंग भी बताया, ग्रुप फंक्शनिंग भी बताया, और इसमें भी इन्होंने काम किया है। इसमें इन्होंने कम्युनिटी फॉरेस्ट्री पे बात की है, उसमें इंडिया और नेपाल पे इन्होंने बात की है कि जो फॉरेस्ट्री होती है ना उसमें जेंडर का क्या पार्टिसिपेशन है, जेंडर किस तरह से फीमेल जो है वो एलिनिएटेड हैं, और ये ग्रुप फंक्शनिंग पे इनका बेसिकली वर्क है। नेक्स्ट जो बुक है agricultural modernisation and third world women, ये भी एक तरह का एक इनकी इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है। याद रखिएगा agricultural modernisation and third world women. Okay, next जो अब अगेन इनका जो इम्पॉर्टेंट आता है उसके बारे में मैंने डिटेल लिखा है, जेंडर चैलेंजेस, जो कि 2015 में ये बुक आई है। And this book is divided into three volumes. ये मेनली थ्री वॉल्यूम्स में ये किताब है, 2015 में आई है। और इसमें जो ऑथर, ऑथर मतलब Bina Agarwal जी के एसेज जो कि पिछले तीन दशकों में उन्होंने जो काम किया उसका एक तरह का समग्र है, मतलब सारी चीज, सारे इनके कंट्रीब्यूशन मिले हुए हैं इस जेंडर चैलेंजेस में। इसमें है कि ये जो बुक है वो कई वॉल्यूम में डिवाइड है। जो जो पहला वॉल्यूम है उसमें उन्होंने किस चीज़ की चर्चा की है, जो एग्रेरियन चेंजेस आए हैं, मतलब जो कृषि में परिवर्तन आया है, कब से कब तक, 1981 से लेके आज तक के दौर में, 1981 से लेके प्रेजेंट तक में जो कृषि में परिवर्तन आए हैं, और उसमें उन्होंने जेंडर इनइक्वालिटी, मतलब आप याद रखिए कि जो भी काम इन्होंने किया उसमें जेंडर इनइक्वालिटी को ढूंढने की कोशिश की है। और एग्रीकल्चरल मॉडर्नाइजेशन और टेक्नोलॉजिकल चेंजेस क्या आए इस एग्रेरियन प्रोसेस में, ये बताया। मतलब जो भारत की कृषि व्यवस्था है उसमें 1981 से लेकर के आज तक की कृषि व्यवस्था में जो मैकेनाइजेशन आया, जो एग्रीकल्चरल चेंज आए, जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आया, उसको तलाशने की कोशिश की और साथ में जेंडर इनइक्वालिटी को भी देखने की कोशिश की है फर्स्ट वॉल्यूम में, इस किताब के फर्स्ट वॉल्यूम में। सेकंड वॉल्यूम में ये फोकस करती हैं paradigm shifting works on women property status in South Asia की वुमेन प्रॉपर्टी स्टेटस पे इन्होंने ज़्यादा काम किया है इस सेकंड वॉल्यूम में, एंड हाँ दो वॉल्यूम में है। नेक्स्ट जो अब अगली किताब है इनकी important, gender and green governance. देखिए ये भी याद रखिए, ये बुक पूछी जा सकती है, जेंडर एंड ग्रीन गवर्नेंस, क्योंकि इन्होंने इन्वायरमेंट और जेंडर पे भी काम किया है। तो research on gender and green governance in other discipline has focus mainly on women's near absence from forestry institution. देखिए फॉरेस्ट्री इंस्टीट्यूशन में विमेन का क्या एब्सेंस रहा है या क्या प्रेजेंस रहा है, ये कोशिश की है। और इन्होंने इस किताब में जेंडर एंड ग्रीन गवर्नेंस में बेसिकली तीन चार क्वेश्चंस अराइज किए हैं। क्या क्वेश्चन है कि would women inclusion in forest governance, कि क्या वन शासन में महिलाओं का समावेश है, कि जो फॉरेस्ट से रिलेटेड गवर्नेंस आ रहा है, जो पॉलिसीज आ रही है, उसमें क्या महिलाओं का समावेश है। दूसरा, Are women interest in forest different from man, क्या जंगलों में महिलाओं की दिलचस्पी पुरुषों से अलग है। थर्ड क्वेश्चन इन्होंने अपनी इस किताब में उठाया है कि would women presence lead to a better forest and more equitable access, क्या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि महिलाओं का कौन सा वर्ग शासन करता है। और नेक्स्ट है कि does it matter which class of women governs, क्या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि महिलाओं का कौन सा वर्ग शासन आ, करता है। इस पॉइंट को शायद हिंदी में मैंने एक ही चीज़ को दो बार लिख दिया है, इसके लिए सॉरी। थर्ड पॉइंट को मैं, मैंने हिंदी में नहीं डिफाइन किया है कि would women presence lead to a better forest and more equitable access. तो ये कुछ क्वेश्चंस इन्होंने इस green gender and green governance में उठाए हैं। आगे इन्होंने क्या काम किया है कि it details gender inequality and inheritance law, public policies and land struggle. इस किताब में और क्या क्या चर्चा की गई है, इन्होंने ये भी बताया है कि सार्वजनिक नीतियों, भूमि संघर्षों और लैंगिक असमानताओं का विवरण इन्होंने दिया है। और जो थर्ड वॉल्यूम है, देखिए ये पेज ना थोड़ा सा बाद में लग गया है, ये जो थर्ड वॉल्यूम है वो उन्होंने, मैं इस किताब का बताना चाह रही थी, ये जेंडर चैलेंजेस, जेंडर चैलेंजेस का फर्स्ट वॉल्यूम यहाँ पर है, फर्स्ट वॉल्यूम यहाँ है, सेकंड वॉल्यूम यहाँ है। स्कैन करने में पेजेस थोड़ा सा अलग सेट हो गए और थर्ड वॉल्यूम यहाँ है। ओके, तो थर्ड वॉल्यूम में क्या बताया गया है, जेंडर और इन्वायरमेंटल चेंज का कोरिलेशन समझाने की कोशिश की गई है। तो आप मेरे ख्याल से सारे पॉइंट्स को समझ होंगे, आपको चीज़ों को समझना है। नेक्स्ट जो इनकी बुक है वो है cold hearths and barren slopes. Basically ये बुक क्या है, ये बुक बताती है वुड फ्यूल क्राइसिस को। कहाँ पर, in the third world. Third world में वुड फ्यूल क्राइसिस, जो लकड़ी के ईंधन थे उसके क्राइसिस के बारे में बता रही है, और साथ में आ, आ, किस तरह के डिफ़िकल्टीज ये थर्ड वर्ल्ड फेस किए वुड फ्यूल एनर्जी क्राइसिस की वजह से, उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। और इस डिफ़िकल्टी से हम कैसे ओवरकम हो वो भी कोशिश की गई है। तो ये इनकी नेक्स्ट अगली बुक है cold hearths and barren slopes. अब इनके एडिशनल अगर हम देखें इनके कंट्रीब्यूशन को, तो इन्हें बहुत सारे ऑनर्स मिले हैं, सम्मान मिले हैं। जैसे इन्हें पद्मश्री अवार्ड मिला है, Padmashri award president of India के थ्रू 2008 में, के एच भटेजा अवार्ड 1995-96 में, मैलकॉम अधिशेष अवार्ड 2002 में, रमेश चंद्र अवार्ड 2005 में, Leontief prize 2010, international Balzan prize जिसको मैंने कोट किया है वो भी, और साथ में ये हार्वर्ड जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पर first Daniel Engels visiting professor के रूप में काम किए हैं, फर्स्ट। तो बहुत बड़ा, बहुत बड़ी उपलब्धि है। और मैंने ये बताया है कि इन्होंने ऑलमोस्ट ट्वेल्व बुक्स और एट्टी फोर एकेडमिक पेपर्स पे काम किए हैं और ये ये सोर्सेज हैं जिनसे मैंने हेल्प लेकर के ये पूरी आ, पूरे लेक्चर को अपलोड किया है, मतलब फ्रेम किया है। तो बेसिकली आपने देखा कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, सॉरी आपको बेसिकली क्या-क्या पढ़ना है, आपको बेसिकली इनके सारे बुक्स और मेन कंट्रीब्यूशन क्या है, इनका मेन कंट्रीब्यूशन मैंने इन सारे चीज़ों को एक्सप्लेन करने के दौरान बताया है, तो आपने सारी चीज़ों को समझ लिया। इतना अगर आप Bina Agarwal जी के बारे में समझ लेंगे तो आपको एग्ज़ाम में मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। बस मेरे एक एक लाइन को आप अच्छे से सुनिए, समझिए, क्योंकि इस लाइन में से भी कोई चीज़ निकल करके एग्ज़ाम में आ सकती है। तो फिलहाल अब हम लोग वीडियो को इतने पे रोकते हैं। अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट करिएगा, सपोर्ट करते रहिए। Take care and bye bye.